दोस्तों स्वागत है आप सबी का बिहार समाचार में दोस्तों चलिए बिहार के तमाम 15 बड़े खवरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं तो फटाफट से आप सभी comment box में जरूर बताए कि आप बिहार की की जिले में रहते हैं साथ ही अपनी तरब से आप इस वीडियो के एक प्यारा लाई जरूर कर दे साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे comment box में जरूर पूछे सबसे पालिक अबर पटना देश के टॉप 30 परभाविद जिलों में तीन दिलों में 144 बच्चे वो 444 की सोर हुए पोजिटीव जी हाँ पटना देश के उन 30 जिलों में सामिल हो गया है जहाँ कोरोना संक्रमन की दर सबसे अधिक है पटना जिली में कोरोना की सब्ता एक संक्रमन दर 21.37 परतिसत है देश में पटना से अधिक संक्रमन दर रखने वाले जिलों की सेंख्या अठाज से केंद्रे स्वास एवं परिवार के लैन मंत्राले ने 10 परतिसत से अधिक सब्ता एक संक्रमन दर वाले देश के 120 जिलों की सुची जारी की है यहां आकड़ा 3 से 9 जन्वारी तक का है इस रिपोर्ट के मुताविक पिछले सब्ता देश की ओसत संक्रमंदर 9.4 परतिसत रही रहत की बात यहां कि सुची में पटना बिहार का एक मातर जिला है 5 से 10 परतिसत संक्रमंदर रखने वाले 106 जिलों में भी बि रिपोर्ट के मुताविक पटना को छोड़ कर बिहार के आने जिलों में सब्ताइक संक्रमंदर 5 परतिसत से कम है अगली बड़ी कबर राज में कोरोना को लेकर जिले में बनेगी कमेटी पी-एम कल करेंगे मुख्यमंत्रियों से बाद जिहा देश में कोरोना के मामलों में तेजी बिर्दी को देखते हुए जिला इसतर पर तैयारियों को मजबूत करने का निर्देश से प्रदान मंतिर नरेंदर मोधी दे चुके हैं इसी सिलसले में मंगरवाल को केंद्रिय स्वास्ट मंत्री मनसुक मानवया ने इंडियर मेडिकल एसोसिएशन के साथ बैठक की स्वास्ट मंत्री ने बैठक में कहा कि कोरोना की निगरानी के लिए देश बर में जिला इसतर पर कमेटी बनानी की योजना है जिसमें डाक्टर पुलिस अदिकारी, राज सरकार की दकारे और मुझ की चिकिसा अदिकारी सामिल होंगे बैठक में लगबग 120 डाक्टर वीडियो कॉनफेरेंसिंग के जरिये सामिल हुए आपको बता देखी चार दिनों में देश में कोरोना के नए केश डेड़ लाग से उपर बने हुए हैं मंगलवार को भी 1,68,033 नए केश मिले हैं इससे देखते हुए पीम नरेंदर मोदी गुरुआर को सभी मुखी मंतरियों के साथ औलाइन मेठक करेंगे बिहार में पिछले 24 गंटे में कुरोना से 5 की मौद 5,908 नए संकरमेत पटना से 2,202 केस पीम ने जाना सेम नितिस का हाल बिहार में कुरोना की रप्तार बढ़ती ही जा रही है पिछले 24 गंटे में बिहा अगली बड़ी कबर बिहार में नई दारोगा को 14-15 तक दिया जाएगा नियोगति पत्र जाढ इंप पत्र जानकारी दे जाएगे कि उन्हें कहां जाकर जोईन करना है अगली बड़ी खेवर अब बिहार में भी होगी सेव की खेटी मैं वाज जोन में मिलेंगे फल किसानों की बढ़ेगी आमदरी जाएगा अब बिहार में भी सेव की खेटी होगी सेव किसानों की आई बढ़ाएगा राज में सेव की खेटी की सम्मावनाओं को देखते हुए क बैसाली बेगु सराय और भागलपूर में दो-दो हेक्टर जमकि मुझापरपूर और अंगाबाद बैसाली कटिहार और समस्तिपूर में एक-एक हेक्टर में खेती के लिए किसानों से 15 जनवरी तक आवेदन मागा गया है सेब की खेती की लागत इकाई प्रती हेक्टर दो-लाग च्यालिस जार दो-सुपचास रुपिय है अगली बड़ी कबर बिहार बोर्ड ने जारी किया इंटर परिच्छा के एडमिट कार्ड ऐसे करे डाउनलोड बिहार बिदाले परिच्छा समिति यानि बिहार बोर्ड ने इंटर बारवी बोर्ड परिच्छा के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया है B.S.E.B. दुवाराजारी नोटिपिकेशन के मुताबिक बिहार बार्वी बोर्ड परिचा 2022 की परिचाए एक फर्वरिस से सुरू होगी और आखरी पेपर 14 फर्वरे 2022 को आयोजित किया जाएगा वही बार्वी प्रेक्टिकल की परिचाए शुरू हो चुकी है जो 20 जनुवरी तक चले बिहार बिदाले परिचा समीति की बार्वी बोर्ड एक्जाम में जो चात्रा सामिल होने वाले है वो ओपिसियल वेवसाइड बिहार बोर्ड ओलाइन डॉट कॉम पर जाकर अपना एड काड डाउनलोड करने का स्टेप ऑफिसियल वेवसाइड पर दिया गया है साथ ही इस बात का ध्यान रहे कि सभी छात्रों को उनके एड्मिट काड के हाड को भी अपनी स्कुल से प्राप्त करने होगी वही एड्मिट काड में अगर कोई गलती है तो उसे सुधार करा ले व अमिद्वारों ने इंटर्मिडेट परिच्छा फर्म भरा है वे अपने एड्मिट काड को डाउनलोड करने में होने वाले किसी समझसा के समधान के लिए हेलप लाइन नंबर 0612-2232074-2232-257 और 22322-39 पर संपर कर सकते हैं अगली बड़ी कबर MLC चुनाओं में कॉंग्रेस को उकाद दिखाएंगे तजस्वी अब तक एक भी सीट चोडने को राज़े नहीं लगबग सारी सीटों पर राज़त के उमिद्वारत है जिहां राज़त नेता तजस्वी पर साद यादव एक बर फिर कॉंग्रेस को हैस मनाने में जुटे तजस्वी आदव ने लगबग सभी सीटों पर राज़त के उमिद्वारों के नाम ताई कर लिये हैं कॉंग्रेस के नेता इंतिजार कर रहे हैं लेकिन तजस्वी बात करने को तैयार नहीं है अज की सबसे पहली कबर बिहार में विकेंड लॉकडाउन की तैयारी एक दो दिन में सरकार कर सकती है ऐलान क्राइसिस मेनेजमेंट गुरूप के बैटक में होगा फैसला जिहां बिहार सरकार कोरोना के बड़ते संक्रमन को लेकर अब बड़ा फैसला लेने वाली है अगले एक दो दिनों में बिहार सरकार विकेंड लॉकडाउन की गोसना कर सकती है इसको लेकर अधिकारिक तोर पर तैयारी की जा रही है जल्दी क्राइसिस मेनेजमेंट गुरूप के बैटक होगी जिसके बाद यह ऐलान होगा जानकारे के मताविक बिहार सरकार लॉकडाउन की तरफ बढ़ रही है इसको लेकर अब पहले दोर में सब्ताइक लॉकडाउन लगाने की विबस्ता की जाएगी यानि कि सनिवार और रहिवार को लॉकडाउन किया जा सकता है बड़ी कबर बिहार में 24 जनवरी तक आएगा कोरोना का पेग पटना एम्स के डक्टर ने चिताया हम सतरक नहीं वे तो भयावा होगी सिती बंदी से बढ़ानी चाहिए बिहार एक बर फिर कोरोना की गिरप्त में है तिसरी लहर में नए केस मिलने के रबतारत दूसरी लहर से काफी तेज है इस बार बिहार का आर वेल चार के उपर है या कोरोना वी स्पोर्ट होना तै यहीं वज़ा है कि बीते 17 दिनों में कोरोना के नए केसे पाच हजार गुना तेजी से बड़े हैं पाटना एम्स के नोडल पदादिकारी डाक्टर संजी कुमार के अनुसार बिहार में तिसरी लहर का पीक 24 से 26 जनुवारे की बिचाएगा इसमें रोजाना 20 जार नए केस सामने आ सकते हैं एक बर बिहार में बड़ों पर भारी बच्चों का जजबा साथ दिनों में 17 लाग बच्चों ने लगवाया कोरोना का टिका बड़ों ने नहीं दिखाए थी इतनी हिम्मार जिया कोरोना की लड़ाय में बच्चों का जजबा बड़ों पर भारी पड़ रहा है बच्चों ने साथ दिनों में 17 लाग वेक्सिनेशन करा कर बड़ी मिशाल पेस की है सुमवार सुबाइगारा बजे तक 15 से 18 वर्स के 17 लाग 14,964 बच्चों ने वेक्सिनेशन कराया है साथ दिनों में वेक्सिनिशन के या आकड़ा स्वास्त विवा के लिए बड़े उपलब्दी है सुराती दोर में बड़ों ने भी इतना हिम्मत वेक्सिन लेने में नहीं दिखाई थी करोना काल में घर सेनिटाइज कराना है तो परिसान होने की जोरत नहीं है अपने छेतर के वार्ड पारसत से संपर करने के साथ इस टॉल फिर नमबर फाइबल टरी फॉर फाइबल भाइबल सीक्स डाउल फॉर पर कॉल की जा सकती है आपको बता दे कि पाटना नगर निगम ने सभी 75 वाडों में 5 बाच हैंड इस्प्रे मसीन उबलब्द करा दी है मसीन के खराब रहने की सिती में तुरंत मरमत कराने के में निर्देश दिया गिया है वाड पारसदों को सेनिटाइजेशन में सयोग करना है इसे लेकर कई वाड पारसद काफी सक्रिया भी हो गए है आप अपने घर के आसपास सेनिटाइजेशन कराने के लिए पाटना नगर निगम के टॉल फिरी नमबर पर सिकायद भी दर्ज करा सकते है बाड़ी कबर बिहार में 48 गंटे में बारिस के असार आज और कल सभी 38 जिलों में मैदाम बारिस का अलड आकासी बिजली सभी रही सावधार जिया मौसम विवाग ने बिहार के दिकाहांस इलाकों में 48 गंटे तक बारिस का अलड जारी किया है इस और आन दचिन मैदोर दचिन पूरू के इलाकों में एक दो इस्तानों पर गरज के साथ बिजली चमकने का भी अलड किया गया है मौसम विवाग के मुताबिक राज में 7 से 1.5 किलोमीटर उपर तक पच्वा एवाम दचिन पच्वा हवा का प्रभाव देखा जा रहा है आब इसमें परिवर्तन होने जा रहा है अब अगले 24 से 48 घंटों में पच्वा एवाम दचिन पच्वा हवा अपने दिशाप परिवर्तित कर पुरव एवाम उत्तर पुरव होने जा रही है इसमें की बड़ी ख़बर IPL 2022 का टाइटल स्पांसर भीवो नहीं टाटा होगा बिसिस स्याई नहीं की घोसना यहां IPL का मुई के प्राइवज़क अब टाटा होगा आइपियल को अब टाटा IPL के नाम से जाना जाएगा IPL अज़फ ब्रिजेस पटेल टाटा को मुई के प्राइवज़क बनाने जाने की पूश्टि कर दी है बीबो को करार दोजर तेस में कतम होना था हलाकि कमपनी और बिस्सियाई ने समय से पहले है अलग होने का फैसला कि